Friends, welcome to all exam place. I am Rohit. आज हम देखेंगे partial and total derivative and total derivative. Okay, तो देखते हैं। चलिए, जैसे एक क्वेश्चन दिया है z equal to x square minus x y plus y square. ठीक है, तो सबसे पहले क्या करेंगे, हम x के रिस्पेक्ट में इसका डिफ्रेंशिएशन करेंगे। तो क्या हो जाएगा, ये टू एक्स, तो यहाँ पे x है, ये एज ए कांस्टेंट वर्क करेगा तो x का वन यानी y बचेगा और ये इसका क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। ठीक है, ये आया। अब हम क्या करेंगे, y के रिस्पेक्ट में करेंगे, del x into del y, क्या हो जाएगा, ये क्या हो जाएगा जीरो, ये क्या हो जाएगा वन। तो हमारा आंसर क्या आया, माइनस वन आ गया। ठीक है, अब इसको जस्ट अपोजिट करते हैं हम। अब इसमें क्या करते हैं, हम पहले y के रिस्पेक्ट में करते हैं। ठीक है, तो y के रिस्पेक्ट में करेंगे, क्या हो जाएगा, zero minus x plus two y. फिर हम करते हैं x के रिस्पेक्ट में, ओके, तो क्या हो जाएगा, माइनस वन प्लस जीरो, तो माइनस वन आ गया। ठीक है, तो, तो इससे क्या पता चला हमको, del square z by del x del y equal होता है del square z by del y del x के। ओके, तो ये जो हम क्वेश्चन आएंगे तो आप इस टाइप से पार्शियल और टोटल डेरिवेटिव करेंगे। ठीक है, अब हम देखते हैं होमोजीनियस फंक्शन क्या होता है। ओके, काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये भी mathematics में। तो फ्रेंड्स, अब देखते हैं होमोजीनियस फंक्शन क्या होता है। देखिए, कोई फंक्शन है एफ एफ जो कि x और y का फंक्शन है। ठीक है, अब ये होमोजीनियस कब कहलाएगा, जब इसकी डिग्री n हो और if f k x k y equal to हो k की power n function of x y के, तब ये क्या कहलाएगा फंक्शन, होमोजीनियस फंक्शन कहलाएगा। एग्जाम्पल के तौर पे एक क्वेश्चन देख लेते हैं। जैसे f और x के टर्म में एक क्वेश्चन दी हुई है, x square minus x y plus y. ठीक है, अब ये f x के y में हम क्या करेंगे, k का इंटू कर देंगे, के एक्स के वाई, तो क्या होगा यहाँ से k square x square minus k square x y plus k y, ये हो जाएगा, सॉरी हाँ ठीक है, ये हो जाएगा। यहाँ पे वाई स्क्वायर है तो ये भी वाई स्क्वायर हो जाएगा। के स्क्वायर कॉमन ले लेते हैं हम, क्या बचेगा, x square minus x y plus y square. तो ये देखिए, ये जो फंक्शन है ये क्या है, f का ही फंक्शन है, एक्स वाई का फंक्शन है, तो क्या आ गया यहाँ से राइट हैंड साइड आ गया k square f x y आ गया। अब यहाँ पे इसकी डिग्री क्या है, टू है। ओके, तो ये इस टाइप से हम क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। इसमें भी मैं आपको कुछ नोट बता दूंगा, तो वो देख लिए। तो देखिए दो नोट जो हैं वो हैं, पहला कहता है कि product of two homogeneous function, तो जो होगा वो क्या होगा, वो भी होमोजीनियस फंक्शन ही होगा। जैसे एक प्रोडक्ट ये है, दोनों का प्रोडक्ट जब हम करेंगे तो जो फंक्शन बनेगा वो भी क्या बनेगा, होमोजीनियस फंक्शन बनेगा। इसको हम देखें तो a plus b a minus b के फॉर्म में दिया हुआ है, क्या हो जाएगा, a square minus b square हो जाएगा हो जाएगा तो x x cube का स्क्वायर माइनस वाई क्यूब का स्क्वायर, एन की वैल्यू क्या हो जाएगी यहाँ से three plus two equal to five हो जाएगी। ओके, तो इस टाइप से होता है। सेकंड बोल रहा है फंक्शन अगर रैशनल फॉर्म में है, ठीक है, तो न्यूमरेटर एंड डिनोमिनेटर दोनों अगर होमोजीनियस फंक्शन है, जैसे ये एग्जांपल में देखा देख रहे हैं आप, तो उसका जो फंक्शन होगा प्रोडक्ट वाला वो भी कैसा होगा, होमोजीनियस फंक्शन होगा। जैसे x की power one by four plus x की power one by four upon x की power one by five minus x की पावर वन बाय फाइव, तो इस टाइप से कुछ फंक्शन दिया होगा, ठीक है, ये माइनस में देख सकते हैं हम, तो इस टाइप से कुछ फंक्शन दिया होगा यहाँ, तो उसकी वैल्यू भी क्या होगी, वो होमोजीनियस फंक्शन कहलाएगा, ठीक है। तो n equal to one by four minus one by five, तो जो आएगा वो वन बाय ट्वेंटी आ जाएगा n की वैल्यू। तो इस टाइप से होमोजीनियटी का रूल चलता है, ठीक है। तो फ्रेंड्स ये वीडियो पसंद आया हो तो इसको लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको बताऊंगा यूलर्स थ्योरम, ओके, और काफ़ी इम्पॉर्टेंट है और इसके एप्लीकेशंस जो होंगे वो भी देखेंगे।